नमस्कार किसान भाईयों आप सबका हमारे यूटिब चैनल में स्वागत है आज हम महेंद्रा के और पावर टैक के दो भेतरी ट्रैक्टर की तुलना करने वाले हैं तो चलो शुरुआत करते हैं बिना वक्त कवाई आपके मोबल स्क्रीन पे जो पहरा टैक्टर दिख रहा है वो महेंद्रा 445 DISP प्लस है और दूसरा टैक्टर है उसका नाम पावर टैक यूरो 42 प्लस है इंजिन में होर्स पावर की बात करें तो दोनों टैक्टर आपको 44 होर्स पावर में मिलते हैं इंडर्स की बात करें तो आपको पहरे टैक्टर के अंदर 4 सिलिंडर्स मिलेंगे वही दूसरे टैक्टर के अंदर आपको 3 सिलिंडर्स मिलेंगे transmission में बात करें close type तो आपको दोनों ट्रक्टर के अंदर single और dual close मिलेगा और transmission type की बात करें तो आपको दोनों ट्रक्टर के अंदर constant mesh transmission type मिलेगा gears की बात करें तो आपको दोनों ट्रक्टर के अंदर head forward और 2 reverse gear मिलेंगे ब्रेक्स की बात करें तो आपको पहले ट्रैक्टर के अंदर आपको आपको आप्शन मिलता है पावर स्टेरिंग और मैकेनिकल सिंगल ड्रॉप आर्म आप्शन स्टेरिंग पावर टेक आप दोनों ट्रैक्टर के अंदर आपको 6 प्लिन प्यूटियो टाइप मिलेगा प्यूटियो आर्पियम की बात करें तो आपको 540 मिलेगा और प्यूटियो हॉर्स पावर की बात करें तो आपको 39 महिंदरा के अंदर और 37 पावर टेक्ट मिलेगा तो पावर के मामली में महिंदरा power track से आगे निकल जाता है आपको दोनों trackers के अंदर पचास्ट टर की fuel tank मिलेगी जिससे आप लंबे समय तक खेत में काम कर पाएंगी Hydraulics lifting capacity की बात करें तो पहरे trackers के अंदर आपको 1500 kg की lifting capacity मिलती है वही दुसरे trackers के अंदर आपको 1600 kg की lifting capacity मिलती है lifting capacity के अंदर power track महेंदर से आगे निकल जाता है टायर size की बात करें तो दोनों trackers के टायर एक ही size के हैं अगले टायर 616 के और पिछले बायर 3.6 इंटर 28 के drive type के बात करें तो आपको दोनों trackers के अंदर dual drive मिलेगा warranty की बात करें तो आपको पहेंदर ट्रैक्टर के अंदर यानि कि महेंदरा में 6 साल की warranty मिलेगी वही power track में आपको 5 साल की warranty मिलती है warranty में महेंदरा power track से आगे निकल जाता है अब बात करते हैं इस वीडियो के सबसे महतों पुरना बात यानि कि इन दोनों trackers की की कीमत तो पहेंदरा ट्रैक्टर महेंदरा चाल से पुर्जटर D.I.S.P. प्लस आपको 6 से 7 लाग के बिच मिल जाएगा वही power track एरो 42 प्लस आपको 5 लाग 8,000 से 6 लाग तक मिल जाएगा प्राइस के बारे में आपको एक बात में बताना चाहूंगा कि हर राज्य में हर ट्रैक्टर की कीमत थोड़ी बहुत उपर नीची होती रहती है इसका आप ध्यान रखें अब एक कमेंट सेक्शन में जरूर बताए आपको इन दोनों में से कौन सा ट्रैक्टर पसंद आया और आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक केज़े और इसे ही नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब केज़े धन्यवाद